अरे दीदी देखो कितने संदर संदर फूल है अरे दीदी देखो तो कितने पाड़ों के बीट से कितना सुन्दर सूरज निकला है और ये भी देखो कितने प्यारी प्यारी चिडिया पेड़ के ऊपर बैठी हैं दीदी ये सब चीजे किसने बनाई है क्या बाते हो रही है को देखे बते कर रहे थे कि एक इसमें फूल है मैं में पता है एक बहुत संदर फूल की प्रदर्शनी से आ रहे हूं अभी वहां भी बहुत संदर संदर फूल है कुन ने कच्छा दो में वह ओऑ नहीं पड़ी ती इसने सूरत चान बनाया तुम मुझे तुम्हें याद है इच तो सुना तुने भी पढ़ा होगा जी अत्फा तो जोगा मुझे वह कविता कौन है जिस ने पूलों को महकने जिस शेक गएश्य प्रहुरी मर्त हम तका में думא मा च patch आक हम सकते कौन के गुड़ गए noise देखो इस कविता में बताया गया है न इश्वर की महिमा का कुडगान किया गया है बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो मनुषी ने नहीं बनाई हमने नहीं बनाया तुमने नहीं बनाया तो आखिर किस ने बनाया इन चीजों को कौन बनाता है इन चीजों को ऐसी कौन से चीजें तारे, दीदी नधिया, दीदी पहाड, और तुम बताव विदुशी, सूरज, ये बहुत सारी चीजे हमारे आसपास ऐसी है, जिनको हमने नहीं बनाया, लेकिन किस ने बनाया है, तुम्हें पता है, इश्वर ने बनाया है, है न, इसलिए तो इश्वर की महिमा का हम इतना ग गुडगान करते हैं, प्रकति के में बहुत सारी ऐसी ऐसी सुन्दर चीजे हैं, जब हम उनको देखते हैं, तो हमें बड़ा आनन्द आता है, बड़ी अच्छी लगती ही वो चीजे, जैसे अभी तुमने फूलों को देखा, तुम्हें अच्छे लगे न, और उसके बाद म उनकी महिमा का गुडगान किया गया है, उस कविता का सीर्षक है, विमल इंदु की विशाल किरने, है न, और इस कविता को लिखा है, जैशंकर प्रसाथ में, वो इसके कवी है, रचीता है, उन्होंने इस कविता की रचना की है, तो पहले हम तुम्हें कविता की कुछ पंक प्रकाश तेरा बता रही है अनादी तेरी अनन्त माया जगत को लीला दिखा रही है विमल माने क्या होता है पता है किसे को नई विमल का अर्थ होता है स्वक्ष है ना इंदु माने दिदी चंद्रमा शाबाज इंदु माने होता है चंद्रमा तो यहाँ पर कवी ये कह रहा है कि स्वक्ष चंद्रमा की जो किरडे है वो तेरे प्रकाश को क्या कर रही है फैला रही है चारो तरफ है ना और ये जो प्रकाश ये जो चान्नी ये जो रोश्नी जो हमको मिल रही है वो तेरी कृपा की तरह हम पर बरस रही है हम कहते हैं ना इश्वर बड़ा क्रिपालू है है ना जब कोई अच्छा काम होता है तो तुम भी कहते होगे ना देखो भगवान क्या है बहुत दयालू है दयालू है हम कहते हैं तो सच में इश्वर बहुत क्रिपालू है और उसकी हम पर अनंत क्रिपा है फि ये शब्द इश्वर के लिए प्रयोग किये गये हैं तेरा न कोई आदी है न कोई आन्त है ऐसा इश्वर जो है उसकी माया जो है वो चारो तरफ क्या है फैली हुई है और उसकी कृपा हम पर हमेशा बरस्ती रहती है और प्रभु हरक्षण हमको अपनी लीला दिखाता है है तरह तरह के रूपों में हमारे सामने रहता है यह सब प्रक्षण के जो रूप है वो सब किसके रूप है इश्वर के ही तो है तबी तो हम कहते हैं कि इश्वर सर्वत्र है है इश्वर हर जगए है हर चीज में है प्रक्षण के कण कण में है अब आगे जो कविता की लाइन हैं हम उनको लेंगे हैं हम बोलते हैं तुम फिर एक बार दोहरा नंदधा प्रशार तेरी दया का कितना ये देखना हो तो देखे सागर तेरी प्रशंचा का राग प्यारे तरंग मालाएं गा रही है। अब आगे ये कहता है कभी कि तेरी दया जो है वो इतनी विशाल है उसका इतना विस्तार है जैसे समुद्र। कभी तुम लोग उने समुद्र देखा है? देखा है? नहीं देखा तुमने? कभी उसकी कोई फोटो देखी होगी, कहीं देखा होगा? देखा है ना? चोटा होता ह है स्वा मुद्रू कैसा होता है बहूत बढ़ा होता है बहुत विशाल होता है उसका और छोड तुम्ही कुछ नहीं होता है अगर तुम्हे देखना है कि इसकी कृपा का कितना विस्तार है वो हमपे कितनी कृपा करता है, तो जिस तरह सागर है अनन्त, यहां से वहां तक फैला हुआ है, उसी तरह प्रभु की इश्वर की कृपा भी हम पर उसी तरह क्या होती है? बरस्ती है, उसका भी कोई और छोर नहीं है. आगे कभी कहता है कि तेरी प्रशंसा का राग प्यारे तरंग मालाय गा रही है तरंग मालाय हो गई समुद्र की वो लहरे वो तरंगे जो उच्छल उच्छल कर तुमने कभी देखा है समुद्र की लहरे आती है फिर वापस चली जाती है उचलती रहती इस तरह से तो कभी यहाँ पर इकल्पना कर रहा है कि वो तरंग मालाय जो है वो उचल उचल कर समुद्र की लहरे जो है वो तेरी क्या कर रही है यशुगान कर रही है ठीक है तेरी जो यश है जो यश की गाथा है उसे बता रही है, खुश हो रही है, आलादित हो रही है, आनन्दित हो रही है, ठीक है, फिर अब आगे की पंक्तिया हम लेते हैं, ये समझ में आ गया है तुम लोग को, है न, कि कितनी उसकी दया का विस्तार है, अगर उसकी दया का विस्तार हमें देखना है, तो हमें किसे देखन वो देख सकता है चंद्रिका को तुम्हारे हसने की धुन में नदिया निनाद करती ही जा रही है अब जो कवी है वो प्रकति के कण कण में इश्वर को देख रहा है कैसे देख रहा है वो कहता है अगर तुम्हारी स्मित स्मित का अर्थ पता है क्या होता है नई पता स्मित का अर्थ होता है मुस्कान अगर तुम्हारी मुस्कुराहट किसी को देखना हो तो वो कहां देखे किसमें बोल रहा है वो चंद्रिका, चंद्रिका माने चांद्री, शाब बाश, मतलब चांद्री में तुम्हारी मुस्कुराहट को देखे, ठीक है, जो चांदी सर्वत्र बिखरी रहती है, कभी तुमने देखा हो, चांदी जब रात रहती है, तो जो रोश्नी पढ़ती है, कितनी सुन्दर लगती है, बहुत अच्छी लगती है ना, तो कभी यहां क्या कल्पना कर रहा है, कि वो क्या है, ईश्वर की, क्या है, ने, मुस्कुराहट है, है ना, वो चांदी जो चारो तरफ बिखरी हुई है, वो ईश्वर की ही मुस्कुराहट है, आगे वो कहता है, तुम्हारी हसी जो है वो नदिया जब कलकल करती हैं बहती हैं तो ऐसा लगता है मानू इश्वर क्या कर रहा हो हस रहा हो तो चान्दी में उसने क्या देखा इश्वर की मुस्कुरा हो और नदियों की कलकलाहट में क्या देखा जब नदिया कलकल करती है वो इश्वर हस रहा ह ऐसा कभी कहता है, कि ऐसा लगता है कि तुम सर्वत्र हो, चारों तरफ हो, प्रकति के कणकण में हो, हर तरफ वो इश्वर को देख रहा है अब आगे की पंक्तिया हम लेते हैं, कभी कहता है, जो तेरी होवे दया दया निथी, बोलो तुम लोग उस पंक्ति को जो तेरी होवे दया दया निथी, तो पूर्ण होता ही है मनुरत, सभी ये कहते पुकार करके, यही तो आशा दिला रही है अब इश्वर को यहाँ पर कभी ने कहा है दया निथी, हम इश्वर को बहुत नामों से बुलाते हैं, दया निथी, करुणा निथी, है न, तुम क्यों, क्योंकि इश्वर हम पर दया करता है, है न, करुणा करता है वो दया का भंडार है, करुना का सागर है हम कहते हैं तो अब कभी ये कह रहा है कि हे इश्वर अगर जिस पर तेरी अनुकम्पा हो गई, क्रिपा हो गई जिस पर तुने दया कर दिया उस व्यक्ति का क्या हो जाता है? उसके मनो कामना पूरी हो जाती है इसी लिए सब तुझे पुकारते हैं और अपनी कामनाएं बताते हैं और फिर इश्वर उनको अगर हम कहते हैं कि अगर इश्वर को हम क्या कहा जाता है सच्चे दिल से पुकारें तो इश्वर आता है जब तुम्हारी परिक्षा पास आती है तो तुम लोग क्या करते हो, क्या कहते हो भगवान से, करते तो हो, और कहते क्या हो भगवान से, कि भगवान में अच्छे नंबर आ जाए, तो इसी तरह हर व्यक्ति, मुसीवत में जब रहता है, परिशानी में जब रहता है, तो भगवान को याद करता है, अब समझ में आया झाल झाल